यहाँ पे भाई ने आईपैड मंगाया था, लेकिन जैसे ही वो आईपैड का बॉक्स खोलते हैं उसके अंदर से उनको आईपैड की जगह साबुन मिलता है, यानी कि आईपैड उसमें था ही नहीं। उसके बाद एक भाई यहाँ पे मोबाइल मंगाते हैं, मोबाइल का बॉक्स जैसे ही खोलते हैं और इसमें से मोबाइल ही गायब है, यानी कि मोबाइल उसके अंदर दिया ही नहीं है, सेलर ने फ्रॉड किया है।
लगभग ये तो खाली बॉक्स निकला।
और दोस्तों यहाँ पे एक और भाई है जो कि एक और प्रोडक्ट मंगाते हैं और वो भी मोबाइल मंगाते हैं और मोबाइल के अंदर में उनको तीस हजार का मोबाइल के अंदर में उनको एक रुपए का पत्थर भर के भेज दिया जाता है। इस तरह का फ्रॉड आपके साथ भी हो रहा है। दोस्तों अभी मेरे पास तीन फ्लिपकार्ट के पैकेट डिलीवर हुए हैं, जिसमें मैंने एक मोबाइल मंगाया था और एक में टी शर्ट मंगाया था और एक में रिस्ट बैंड मंगाया था। तो इसको मैं बाद में खोलूंगा, उससे पहले मैं अमेज़न की बात कर लेता हूं। मेरे पास अभी तीन कस्टमर का रिसेंटली मैसेज आया था Instagram पे और उन्होंने मेरे को Instagram पे अपना अनबॉक्सिंग वीडियोस भेजा था, जिसमें कि एक बंदे का मोबाइल मिसिंग था, एक बंदे का आईपैड मिसिंग था और एक बंदे का मोबाइल मिसिंग था और एक बंदे का जो था वो एयरपॉड्स जो होता है ना वो मिसिंग था। और सबका एकदम अनबॉक्सिंग वीडियोस एकदम प्रॉपरली बनाया। सबसे पहले आप वो अनबॉक्सिंग वीडियोस देख लो और मैंने उनका कैसे refund का समाधान किया और कैसे उन लोगों का refund दिलवाया वो भी मैं आपको इस वीडियोस में बताने वाला हूं। और अगर इन फ्यूचर आपके साथ इस तरीके का अगर मिस हैपनिंग होता है, आपके साथ फ्रॉड होता है, अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियोस बनाया फिर भी अमेज़न ने मना कर दिया, फ्लिपकार्ट ने मना कर दिया, तो आप कैसे refund ले सकते हो लीगल notice के थ्रू, उसका भी मैं प्रोसेस आपको पूरा इस वीडियोस में बताने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे अनबॉक्सिंग वीडियो देखो। मैंने बहुत ही एकदम तमन्ना के साथ पैसे जमा कर करके पापा से अपने फैमिली से पैसे मांग मांग के उन्होंने आईपैड मंगाया कि मैं पढ़ाई करूंगा, इससे इस पे मैं कुछ लिखूंगा, पेंटिंग ड्रॉ करूंगा। और जब उन्होंने अनबॉक्सिंग वीडियोस बनाया और जब उन्होंने खोला आईपैड के बॉक्स को तो उनके पैरों के तले से जमीन पूरी की पूरी खिसक गई। और ये भाई का मात्र उम्र था 21 साल, उनहत्तर हजार का आईपैड का इनके साथ फ्रॉड हो गया। और आईपैड के डब्बे में आप जैसा कि देख सकते हो एक कपड़ा धोने वाला साबुन उनको दिया गया। ये यहाँ पे सिर्फ एक ही ये फ्रॉड नहीं हुआ है। यहाँ पे अब एक भाई ने Redmi Note 10 mobile मंगाया। Redmi Note 10 mobile के अंदर जो है यहाँ पे आप देख सकते हो भाई ईंटा पत्थर दे के दे दिया गया। मतलब कि पंद्रह हजार सोलह हजार का मोबाइल के जगह पचास रुपए का भी ईंटा नहीं होगा, फ्री का ईंटा वो लोग भर के दे दे रहे हैं। और यहाँ पे एक भाई ने सोचा कि चलो अब मैं जिम जाऊंगा और ईयरपॉड्स मंगाता हूं, गाना सुन के मैं जिम करूंगा, अपनी बॉडीज को बनाऊंगा। और यहाँ पे इन्होंने भैया डिलीवरी बॉय के सामने उनके बाइक पर अनबॉक्सिंग वीडियोस बनाया और पता चलता है कि भैया डब्बा तो सेम है, प्रोडक्ट जो मंगाया वही डब्बा है, लेकिन उस डब्बे के अंदर जो एयरपॉड्स है वो नहीं है, मतलब कि हेडफोन जो है वो मिसिंग है। अब यहाँ पे ये तीनों जो भाई है परेशान हो गए। सबसे पहले तो अमेज़न को कंप्लेन करेंगे, देखो हेलो अमेज़न, मेरे को मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है। अमेज़न बहुत प्यार से बोले ठीक है सर, मैं माफी चाहूंगा, आपके साथ इस तरीके का गलती हुआ है, आप मुझे पांच दिन का investigation या फिर तीन दिन का investigation का टाइम दीजिए, आप इतने तारीख को मुझे कांटेक्ट करिए, उस दिन आपका refund हम लोग इशू करेंगे। अब भाई चलो खुश हो जाते कि चलो भाई मेरा refund आ जाएगा, आ जाएगा, आ जाएगा। अमेज़न पे मुझे पूरा भरोसा है, इन सारे ई कॉमर्स कंपनियों पे मुझे पूरा भरोसा है, फ्लिपकार्ट पे मुझे पूरा भरोसा है। investigation के बाद पता चलता है कि भैया वो सीधा सीधा एक मेल चिपकाते हैं आपको कि आपको जो है सही प्रोडक्ट इंटैक्ट कंडीशन में मिल चुका है, तो हम लोग refund नहीं दे सकते, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो या फिर अमेज़न हो।
अब इस तरीके के बाद लोग जो है कुछ और तरीका आजमाते हैं, यूट्यूब पे एकदम स्क्रॉल करते हैं वीडियोस की कैसे हम refund ले investigation के बाद, तो वहां पे सबसे पहले मेरी वीडियोस आएगी क्योंकि मैं प्रॉपर तरीके से सही चीजें बताता हूं। बहुत सारे लोग टाइम वेस्ट करते हैं एनसीएच में, यानी कि नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन में कंप्लेन करके कि वहां से कुछ सॉल्यूशन होगा। वहां से कोई सॉल्यूशन उनको इसलिए नहीं मिलता है कि भाई वहां पे डेली कम से कम बीस हजार प्लस केस लॉन्च होता है और वहां से कुछ नहीं होता। अब इन लोगों का सॉल्यूशन मैं कैसे दिलाया, तो कल भी एक भाई का refund आया है, यहाँ पे उनचालीस हजार का उन्होंने उनको refund दिलाया था। और यहाँ पे आप देख सकते हो amazon ने खुद रीजन मेंशन किया कि उनको प्रोडक्ट जो है नहीं मिला था। इन्होंने भी मोबाइल मंगाया था, ठीक है, दर्शिता सेलर था और उन <laughs> मोबाइल के डब्बे में कचरा भेज दिया गया था, फिर भी इनका मैंने refund कराया और सबसे फास्ट इनका refund हुआ है मात्र पांच दिन के अंदर में, वो भी लीगल notice से। अब मैं बता देता हूं लीगल notice का प्रोसेस क्या होता है। देखो लीगल notice जो होता है हर वकील आपको नहीं बना सकते, मतलब कि आपके नियरेस्ट कोई वकील है, कोर्ट वोट है, सिविल कोर्ट, ये सब के वकील जो है नहीं बना सकते, क्योंकि इसका कंज्यूमर डिस्प्यूट करके notice बनता है, ठीक है। और इसका पूरा फॉर्मेट अलग होता है जो कि कुछ इस तरीके का होता है। और हम लोग जिनसे बनवाते हैं वो ये सब में एक्सपर्ट है, अभी तक कम से कम 150 प्लस वो refund दिलवा चुके हैं जिनके साथ गलत हुआ है। अगर आपके साथ गलत हुआ तभी आप इस प्रोसेस के थ्रू गुजरे। और लीगल notice का क्या प्रोसेस होता है वो मैं बताता हूं। लीगल notice आप डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट में भी जाके बनवा सकते हो, वहां पे वकील हायर करके, लेकिन वहां के जो वकील है वो आपको इतना फीस ही बता देंगे कि आपके पैरों के तले से फिर से जमीन खिसक जाएगी। एक तो मोबाइल फ्रॉड हो गया, ऊपर से आप इतना पैसा दस हजार बीस हजार कहां से दे पाओगे मिडिल क्लास फैमिली के लिए। लेकिन हम लोग जो है एक डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट के वकील को हायर करते हैं, ठीक है, और उनको डे बाय डे notice का पूरा शेड्यूल करते हैं, तो कम पैसे में हम लोग बनवा के देते हैं लीगल notice और इजीली refund होता है। और जब तक आपका refund नहीं होता तब तक हम लोग बैक एंड सपोर्ट भी देते हैं। और लीगल notice कुछ इस तरीके का फॉर्मेट में होता है, पूरा फॉर्मेट हम शेयर नहीं कर सकते क्योंकि वो कॉन्फिडेंशियल होता है, ठीक है। लीगल notice का प्राइस हर, हर प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग होता है। अगर आपका दो हजार से पांच हजार के बीच में लॉस हुआ है तो आपको छह सौ रुपया में लीगल notice बन जाता है। और अगर मान लो पांच हजार से दस हजार के बीच में है तो आपको एक हजार रुपया लगता है, और दस हजार से बीस हजार के बीच में है तो आपको पंद्रह सौ से अठारह सौ रुपया लगता है, और बीस हजार से पचास हजार के बीच में है तो आपको तीन हजार रुपया लगता है। और पचास हजार से ऊपर का जो अमाउंट है ना उसमें आपको अलग प्राइस होता है, उसका हम लोग के पास चार्ट होता है, वो मैं आपको शेयर कर दूंगा। अब देखो लीगल notice से refund कैसे होता है। लीगल notice सबसे पहले दो जगह कुरियर करना होता है, जो कि जो सेलर होता है उसके पास, और जिस कंपनी से, अगर मैंने amazon से परचेस किया, Flipkart से परचेस किया, मिंत्रा से परचेस किया, शॉपक्लूज से परचेस किया, उन सब के पास जो है लीगल notice हमें कुरियर बाई पोस्ट करना होता है, वो भी इंडियन पोस्ट से, डीटीडीसी ये सब कुरियर नहीं चलता है। और पोस्टल एड्रेस आपको दिया जाता है जब आपको notice बना के दिया जाता है। उसके बाद तीन जगह मेल करना होता है, जो कि ग्रीवेंस टीम उनकी होती है, जो भी कंपनी होता है उनके जो लीगल टीम होते हैं उनको किया जाता है। उसका जैसे ही उनके पास notice पहुंचता है, आपके पास मेल के द्वारा कंफर्मेशन आता है कि भैया आपका notice हमें मिल चुका है, आप हमें इतना दिन का टाइम दीजिए, उसके बाद हम आपका रिजॉल्व कर देंगे। उसके बाद सात से दस दिन से हार्डली से हार्डली पंद्रह से बीस दिन भी लगता है इसमें टाइम, क्योंकि लीगल प्रोसेस है भाई, थोड़ा सा टाइम इसमें लगेगा।
10 से 15 दिन के बाद आपको जो है वकील खुद कॉल करते हैं, जो कि अमेज़न का हो गया या फिर फ्लिपकार्ट के हो गए, जो भी जिनके पास हम लोगों ने notice भेजा है ना, वो लोग खुद कॉल करके आपका नाम वेरीफाई करते हैं, क्या प्रॉब्लम था वो वेरीफाई करते हैं। उसके बाद वो refund रिक्वेस्ट जो है वो उस कंपनी को भेज देते हैं, मतलब कि या तो सेलर को भेज देते हैं या फिर अमेज़न को, फ्लिपकार्ट को, ये सबको भेज देते हैं कि भाई इस बंदे का refund आप कर दीजिए जितना जल्दी हो सके हो सके। मतलब कि इस टोटल प्रोसेस में जो टाइम लगता है ना वो लगता है एक महीना। अब आप में से बहुत सारे लोग टाइम वेस्ट इसलिए करते हैं ना, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मैं ये कर लूंगा तो वो हो जाएगा, वो कर लूंगा वो हो जाएगा। भाई मैं दो साल से देख रहा हूं ये सब केस, ठीक है। कभी भी आप जब तक लीगल notice उनको नहीं भेजते हो सही फॉर्मेट में सही एडवोकेट से बना के, तब तक आपको जो है refund नहीं मिलता है। बहुत सारे एडवोकेट आपको 500 से 800 रुपए में भी notice बना देंगे, लेकिन वो notice बना के दे देंगे गलत फॉर्मेट में, notice पहुंचा कि नहीं पहुंचा उनकी कोई जिम्मेवारी नहीं। आप उनसे दोबारा अगर अपडेट लेने जाओगे तो वो आपसे बोलेंगे कि अब आओ कोर्ट में केस लड़ो, बीस हजार तीस हजार रुपए खर्च करो। तो वैसे पैसे खर्च करने से कोई फायदा ही नहीं है भाई। तो इस तरह से कभी भी आपको जो है निराश नहीं होना है। अगर आपके साथ फ्रॉड हुआ है और amazon या फिर फ्लिपकार्ट बोलता है कि investigation करेंगे, investigation का वेट मत करिए मेरे दोस्त, मैं आप लोग के लिए बोल रहा हूं। इन भाई का जो मैंने कल उनचालीस हजार का refund कराया, इन, इनका भी investigation का पांच दिन का टाइम दिया था, लेकिन मैंने इनको बोला कि investigation का वेट मत करो, तुरंत लीगल notice डालो, तुरंत इनका refund आया। तो investigation के पहले करने से थोड़ा सा ज्यादा बेनिफिट होता है कि जल्दी refund आता है, नहीं तो investigation के बाद भी refund आता है। तीन महीने तक का टाइम होता है लीगल notice का, उसके अंदर आप भेजते हो। लेकिन एक होता है ना कि घाव जितना ताजा हो उसमें जितना जल्दी मरहम लगाओगे उतना जल्दी वो सूखता है या फिर सही होता है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि अगर आपके साथ इस तरह का कभी भी फ्रॉड होता है ना, तो लीगल प्रोसेस से आप गुजरे और जल्दी से जल्दी लीगल notice भेजे। और हम लोग लीगल notice जो बनवाते हैं उसमें आपको कोर्ट वोट कहीं भी जाने का जरूरत नहीं पड़ता है, सब आपको करके दिया जाता है। बस आपको जो मेल है और कुरियर जो है वो आपको अपने एंड से करना होता है, बाकी सारा प्रोसेस मेल में क्या लिखना वो सारी चीजें आपको दी जाती है और बैक एंड सपोर्ट आपको refund तक का दिया जाता है। अगर आप लोग के साथ भी इस तरीके का इंसिडेंट होता है मेरे भाई, ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग मुझे कांटेक्ट करें। Instagram का आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेक सपोर्ट आशीष भी सर्च कर सकते हैं। और Instagram पे सबसे पहले मेरे को बिल भेजें और मैसेज करें और प्रॉब्लम बताएं। ऐसा हाँ, जिसके साथ गलत हुआ सिर्फ वही भाई। बहुत सारे लोग अभी भी मेरे पास यहाँ पे एक चैट देख लो, एक भाई मेरे को मैसेज करते कि भाई मैं मेरे पास प्रोडक्ट रिसीव हो गया लेकिन मैं इसको मिसिंग बताया हूं, क्या मेरा refund हो जाएगा बताओ। वो कस्टमर खुद फ्रॉड करना चाह रहा है amazon से। तो ऐसा नहीं, जिनके साथ गलत हुआ है, जिनका मिसिंग मिला है, जिनको Wrong product मिला, जिनका डिफेक्टिव मिला है, जिनका investigation के बाद भी refund नहीं हो रहा है, वो लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं Instagram पे। Instagram Id ये है, हंड्रेड परसेंट refund आपको मिलेगा। बस जो प्रोसेस मैं बताऊं उसको करने का है और थोड़ा सा पेशेंस रखना है। दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।